वहीं बहराइच में वन विभाग के एक्सपर्ट्स की टीम दो तरफा रणनीति पर काम कर रही है। पहली तो वो आदमखोर भेड़ियों की तलाश में जोरों शोरों से लगी हुई है, तो वहीं दूसरी तरफ गांव वालों को लगातार भेड़ियों के हमले के प्रति जागरूक कर रहे हैं। वन विभाग और पुलिस की टीमें गांव-गांव घूमकर लोगों को बता रही हैं कि लोग घरों के अंदर सोएं, बच्चों को बचाकर रखें। लोगों को जागरूक करने के पैम्फलेट बांटे जा रहे हैं, पोस्टर लगाए जा रहे हैं, लेकिन इसके बाद भी लोग रातों में घरों के बाहर सोने से बाज नहीं आ रहे।
ये तस्वीरें बहराइच के केवलपुर गांव की हैं, जहां लोग अभी भी बेफिक्री के साथ घर के बाहर सो रहे हैं। इन लोगों के घर में दरवाजा भी है और बिजली भी, लेकिन तब भी ये घर के बाहर सो रहे हैं, जबकि ये लोग बखूबी जानते हैं कि भेड़िया यहां दबे पांव आता है और शिकार बना लेता है।
जहां जहां बाहर लोग सो रहे हैं वहां आप देखिए टीम्स पहुंची हैं और यहां पर इनको उठा रहे हैं।
तो एक आदमी तो कम से कम जगह रहता है, एक आदमी दो आदमी सो, एक आदमी दो आदमी जगह रहो। अभी मान लो जो है भेड़िया आएगा तो क्या करोगे, किसी को पता चलेगा कुछ? तो कम से कम अगर चार आदमी पांच आदमी सो रहे हो तो कम से कम दो आदमी जगो, तीन आदमी सो।
पिछले करीब एक महीने से लोगों को प्रशासन और वन विभाग की टीमें जागरूक करने की कोशिश कर रही हैं, जिनमें रात में गश्ती से लेकर दिन में लोगों को बैनर पोस्टर के जरिए उन्हें भेड़िए के खतरे से सावधान करने की कवायदें हो रही हैं। इसके लिए गांव में अब घर घर जाकर पैम्फलेट भी बांटे जा रहे हैं, जिसमें लिखा है भेड़िए से बचने के लिए क्या करें और क्या ना करें।
इस तरह के पैम्पलेट्स कुछ बांटे जा रहे हैं बहराइच वन विभाग के द्वारा और इसमें क्या क्या चीजें होती हैं वो लिखी हुई हैं, यानी कि हिंसक वन्य जीवों से सुरक्षा हेतु क्या क्या आवश्यक सावधानियां हैं उनको लिखा हुआ है और नीचे लिखा हुआ है कि आपको क्या नहीं करना है, क्योंकि इस वक्त भेड़िया का खतरा है, दस मौतें जा चुकी हैं, तीन दर्जन से ज्यादा लोग घायल हैं। ऐसे में अब ये लोग यहाँ पर बांटने का काम कर रहे हैं इस तरह के पैम्पलेट्स को। छोटे छोटे बच्चे भी देखिए यहाँ पर हाथ में इन पैम्पलेट्स को लिए हुए हैं।
आदमखोर भेड़िए से बचाने के लिए वन विभाग से लेकर पुलिस प्रशासन दिन रात गांव में मुस्तैद है। लोगों को रात में लाउडस्पीकर के जरिए सचेत भी किया जा रहा है, तो दिन में लोगों के लिए दीवारों पर पोस्टर लगाए जा रहे हैं।
गांव में जगह जगह पोस्टर्स लगाए गए हैं, जिसमें सबसे पहले आपको मैं दिखाऊंगा जो पग होते हैं, यानी कि जो पग मार्क्स होते हैं उनको दिखाया गया है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि कोई और जानवर आता है और गांव वाले कहते हैं कि यहाँ पर भेड़िया आया था। आप देखिए यहाँ लिखा है आओ पग चिन्हों को पहचानो, बिल्ली प्रजाति, यानी कि टाइगर बाघ का पग चिन्ह इस तरह का है, तेंदुए का इस तरह का है, जो लकड़बग्घा होता है उसका इस तरह का है, जो भेड़िए का है उस तरह का है, सियार का इस तरह का है।
इन पोस्टर में भेड़िए के हमले से पहले कैसे बचें और क्या करने से भेड़िए का शिकार बनने से बचा जा सकता है, लिखा गया है।
यहाँ पर देखिए कई ऐसी चीजें लिखी हैं, हिंसक वन्य जीवों से सुरक्षित हेतु आवश्यक सावधानियां हैं, इन सब का पालन गांव विभाग गांव को करना है, जिसमें खेतों से कम से कम पांच व्यक्तियों के समूह में ही जाएं, छोटे बच्चों को स्कूल, खेल के मैदान आदि में वयस्कों की निगरानी में ही भेजें, रात्रि में खेतों की सुरक्षा हेतु मचान पर ही रहें, खेतों में वन्यजीवों की उपस्थिति की जानकारी होने पर चौकी इंचार्ज या वन कर्मियों को सूचित करें, अपने घरों के आसपास पर्याप्त रोशनी की व्यवस्था करें, क्या ना करें वो भी बताया गया है, अकेले खेतों में ना जाएं, गन्ने की कटाई बैठकर ना करें।
बहराइच से समर्थ श्रीवास्तव के साथ bureau report, Good News Today.
भेड़िया और सियार दोनों देखने में एक जैसे होते हैं। ऐसे में बहराइच में कई जगहों पर भेड़िए की जगह सियार देखकर भी हड़कंप मच जा रहा है। कई जगह लोग सियार को भेड़िया समझ ले रहे हैं और वन विभाग की रेस्क्यू टीम को भी कई जगह पर भेड़ियों की जगह सियार मिल रहा है। ऐसे में खूनी भेड़ियों की पहचान करना रेस्क्यू टीम के लिए भी बड़ी चुनौती बन गया है। ऑपरेशन भेड़िए की अगुवाई कर रहे वन विभाग के वरिष्ठ अधिकारी संजय पाठक से समझते हैं ये कितनी बड़ी चुनौती रही।
कि भेड़िया और सियार में confusion in terms of attack, जब सियार अटैक करता है नाखून छोड़ता है या भेड़िया छोड़ता है, उसमें क्या अंतर होता है?
देखिए, तीनों ही जो प्रजाति हैं, मतलब कुत्ता है अथवा भेड़िया है अथवा ये जो सियार है, ये तीनों के तीनों ही मतलब ऑलमोस्ट एक एक ही तरह के जानवर हैं। क्या कैट नहीं, डॉग फैमिली का, कैनिड्स बोलते हैं इनको। तो इनके जो शिकार की जो प्रवृत्ति है उसमें चालाकी का लेवल अलग अलग हो सकता है, परंतु आप देखेंगे मतलब बहुत ही स्पष्ट तौर पे ये विभेद कर पाना कि कुत्ते ने काट लिया कि उल्फ ने काट लिया कि सियार ने काट लिया। मतलब बच्चों को लिफ्ट करने की प्रवृत्ति जो है होती है ऐसे कोई भी चीज़। और इनको भी आप देखेंगे, कुत्तों को भी आप बहुत बार देखेंगे मुंह में दबा के जो है कोई भी चीज़ लेके जा रहे हैं, कुत्ते भी चूहा मारते हैं। तो इस तरीके से मतलब जो है जिस इलाके में रह रहे हैं भेड़िए, वो सारा ब्लेम उन पे उन पे चला जा रहा है। वास्तविकता में ये घटना जो है सियार के द्वारा भी कारित हो सकता है, ये घटना कुत्ते के द्वारा भी हो सकता है।